दोस्तो अगर आप प्लान कर रहे हैं एपल का मैकबुक लेने के लिए तो आज इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखेगा ये है एपल का नया मैकबुक एर 2018 वर्जिन आज हम करेंगे इसकी अन्बॉक्सिंग और मैं दूँगा इसका पूरा रिव्यू कैसे काम करता है औ तो फटा फट टाइम खराब ना करते हैं वे वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो जैसा आप देख सकते हैं ये मैकबुक एर है और मैकबुक एर के अंदर अगर आपको अभी दिखा पा रहा हूं तो यहां पर आपको मिलता है 13.3 इंचिस का आपको स्क्रीन मिलेगा LED इसक्रीन दिस्प्ले मिलेगा आपको 1.8 GHz का Dual Core Core i5 का प्रोसेसर मिलेगा जिसमें 3 MB की कैशे है और 8 GB की स्क्रीन आपको 16 100 MHz की आपको LPDDR3 RAM मिलेगी 128 GB की आपको SSD Hard Drive मिलेगी और आप तो जानते हूं कि SSD Hard Drive काफी Fast होती है Intel HD Graphics के इंदर आपको मिलेवाले 6000 सीरीज के बाकी मैं आपको धिरी-धिरी जैसे खोलता हूं इस डब्बे को मैं आपको पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा ARP जो है इसके पर लिखे हुए 77,200 लेकिन ये मार्केट के अंदर आपको 55-60,000 के बीच में बड़े अराम से मिल जाएगा तो फटाफट दोस्तों इसके अन्बॉक्सिंग हम करते हैं अन्बॉक्सिंग करने के लिए मेरे पास बड़ा सिंपल सा टूल है ये स्केल है हमारे अभी आफिस में रखा हुआ है तो इससे हम पहले इसको फटाफट अन्बॉक्स कर लेते हैं और बड़ी ही प्यारी इसकी आवाज है बॉक्स को करते हैं ओपन तो ये है हमारा चमचमाता नया मैकबुक एयर 8GB 128GB वर्जिन पहले इसको बॉक्स से निकाल लेते हैं अbe अब और इसके बारे में भी बात करर fights के लिए पर देखते हैं और क्या-क्या मिलता है हमें तो ये है अपका मैन시면 MacBook के बारे में इसके अंदर एक दो sticker भी आपको मिलेंगे जो आप अलग जगह पर कहीं पिल लगा सकते हैं लाइक दो स्टिकर मिलते हैं वैसे मैंने फिछले MacBook के अंदर कहीं पिले योज नहीं किया थे और करें और सिंपल मैनुमेल है आप इसको पड़ सकते हैं इसको अलग रखते हैं इसको मैंने आपको बताया था कि आप बड़ी easily मैं दिखा देता हूँ अगर आप देखेंगे तो नोब और इस point को इसको आपको connect करना है और इसके बाद just इसको plug-in कर देना है तो यह हो गया connect normally मैं सिरफ यह wire use करता हूँ बागि अगर आपको wire को लंबा करना है तो you can use the extension extension कैसे use करते हैं जिस जगह पर मैंने अभी यह plug-in लगाया है आप इस जगह पर लगा सकते हैं इसे मैं दिखाता हूँ कैसे यह देखें अगर आप इसको यहाँ पर लगाते हैं तो wire आपकी extend हो जाएगी और जो power connector है वो यहाँ पर आजएगा बट normally क्योंकि मैं इसको use नहीं करता हूँ तो मैं directly extension को हटा देता हूँ और यहाँ से connect कर देता हूँ तो मुझे लगबग इतनी wire की ज़रूत होती है है that's more than sufficient for me magnetic effect होता है यह easily connect हो जाती है बागे इसके अलावा और डबी में कुछ भी नहीं है दोस्तों यह बड़ी simple packaging में आता है तो हम move on करते हैं अब next step की तरफ तो finally यह हमारा MacBook Air 128 GB तो दिस दसील तो हम अभी open कर लेते हैं बहुत यह सी एक प्याली सी sound है इसकी और यह लीजिए यह थोड़ी से detail काफी ही काफी sleek है यह काफी पतला है और देखने बहुत ही खुबसूरत है 13.3 इंचिस का है और टोटल यह मेटल का बॉड़ी है इसे भी हम में टा देते हैं और इसको करते हैं on दोस्तों जैसे कि आपने आवाज सुनी अब यह बूट हो गया है तो इसके बाद आपकी होंगी कुछ क्विक सेटिंग्स जो मैं आपको करता हूं और उसके लाद आपको इसका पूरा डिटेल मैं आपको रहे भी दोगा है में लेंग्वेज प्रस्ट रीटर्न की